Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे हलवाई की छः ऐसी रेसिपीज़ जो आप घर में बहुत ही आसानी से जब भी मीठा खाने का मन करे या फिर त्योहारों में आप घर पे दो चार चीज़ों से बना के इसे रेडी कर सकते हो। बहुत आसान तरीका बताऊंगा, बहुत ईजी रेसिपीज़ है ये सारी जितनी भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बहुत ही जल्दी बनने वाली। सिर्फ 15मिनट में आप इन रेसिपीज़ को कभी भी त्योहारों में या जब भी मीठा खाने का मन करे तो आप इसे बना के रेडी कर सकते हो। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो रेसिपी हम बनाएंगे वो है बालूशाही रेसिपी, जो सबकी फेवरेट है।
बालूशाही बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक बाउल में मैदा। मैदा मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, ग्राम में बताऊँ तो ये 250 ग्राम है, कप से बताऊं तो डेढ़ कप है। डेढ़ कप मैदा हमने यहाँ पे यूज़ किया है। थोड़ा सा बीच में इसके हम जगह बनाएंगे ताकि इसके अंदर बाकी के सारे एजेंट हैं बालूशाही के वो हम इसके अंदर डाल सके। ज़्यादा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा हमें फ्लफ़ी करने के लिए इसको बेकिंग पाउडर डालना है। बेकिंग पाउडर एक किलो में एक चम्मच डाला जाता है, मतलब एक किलो मैदे के लिए हमने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम लिया है तो एक चौथाई चम्मच हम इसमें डाल देंगे। कम ज़्यादा हो जाए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद घी हमें डालना है। घी हम अस्सी एम एल डालेंगे इसके अंदर, मतलब कि पिघला के थोड़ा मेल्ट करके हल्का सा गुनगुना गर्म होना चाहिए। 80 ग्राम घी हमने इसके अंदर डाला है, कप से बताऊं तो वन थर्ड कप है। उतना ही हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। पानी भी थोड़ा सा गुनगुना गर्म होना चाहिए। थोड़ा सा गर्म रहेगा तो ये जो डो बनाना है इसका, ये बहुत ईजी तरीके से और जल्दी बन जाएगा। हल्का सा गर्म करके ही दोनों चीज़ें डालना है। उसके बाद एक अच्छा सा इसका डो बना के हमें रेडी करना है। आपने देखा होगा कि जो बालूशाही हलवाई की दुकान पे मिलता है दो तीन कलर में मिलता है। वहाँ पे रेड भी होता है और वाइट कलर का भी होता है और एक ब्राउन कलर का भी होता है। तो दोनों तीनों में से जो भी आप बनाना चाहे वो बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे कोई भी कलर यूज़ नहीं किया है। आप चाहो तो इसके अंदर रेड फूड कलर डाल सकते हो थोड़ा सा। जिस टाइम पे हमने पानी डाला था ना, उसी पानी में ही आप मिक्स कर सकते हो थोड़ा सा रेड कलर, तो ये रेड वाला बालूशाही बन जाएगा। अभी हम बना रहे हैं बिल्कुल सिंपल बिना कलर के और हल्का सा ब्राउन वाला बालूशाही हम बनाएंगे। तो बस इस तरह का सिंपल से डो बना के हमें रेडी करना है। ये जो डो है ये बिल्कुल आटे की तरह सॉफ्ट होता है, जैसे रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हैं हम, वैसे ही डो बना के रेडी कर लेना है। अब इसे क्या करना है, ऐसे थोड़ा सा मैश करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसके छोटे छोटे बॉल्स जो भी साइज़ में आप बालूशाही बनाना इसे हम तोड़ लेंगे इस तरह से। इसे बहुत ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है और इसे बहुत ज़्यादा क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है। बस ऐसे ही आपने रफली ऐसे ही तोड़ लेना है। जो भी साइज़ में आप बनाना चाहो बालूशाही वो साइज़ में आपने तोड़ लेना है। बस आप इतना ध्यान रखें कि जो भी साइज़ आप बनाओगे अभी इस टाइम पे फूल के इससे डबल हो जाएंगे ये, तो उस हिसाब से आपने साइज़ रखना है। ऐसे ही हमने सारे तोड़ लिए हैं। अब वन बाय वन इसको हम ऐसे हाथों में रख के घुमाएंगे और इसको बहुत ज़्यादा क्लीन नहीं करना है, क्योंकि हमें इसके अंदर चाशनी भी इसके अंदर तक बिल्कुल अच्छे से भरनी है और इसको खस्ता भी करना है। तो इसलिए हमें क्या है, थोड़ा सा इसको घुमाना है ताकि जो क्रैक वाला पार्ट है वो ऊपर की तरफ आ जाए और ऊपर से इस तरह से प्रेस कर देना है अपने थंब से या फिर किसी भी चीज़ से आपने इसको अच्छे से प्रेस करके बिल्कुल छेद कर देना है इस तरह से, ताकि जो क्रैक वाला पार्ट रहे में ऐसे रहे और जो क्रैक होगा वो जब हम ऑयल में इसको फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल क्रैकिंग की वजह से खस्ता होगा, वो बहुत अच्छी तरह से खस्ता होगा। तो बस इस तरह से थोड़ा सा इसको घुमाना है, उसके बाद ऊपर वाला जो पार्ट है उसको इस तरह से दबा के अपने थंब से प्रेस करके ऐसे छेद कर देना है इसके अंदर, और ये बिल्कुल इस तरह से बालूशाही का जो शेप है वो बनके रेडी हो जाएगा। आप किसी भी चीज़ से इसको ऐसे छेद कर सकते हो, कोई पेंसिल या फिर कोई पेन वगैरह यूज़ कर सकते हो, कोई भी नुकीली चीज़ यूज़ कर सकते हो, ऐसे आप डाल सकते हो। देखिए इस तरह से आप बालूशाही का जो शेप है बहुत आसानी से बना सकते हो। कोई भी शेप आप बनाना बहुत इजी है, इसका आप बड़ा छोटा साइज़ रख सकते हो, जो भी आपको पसंद है। वैसे ही हमने सारे बना के रेडी कर लिया है। अब इसको हम थाली में रखेंगे और इसको हम फ्राई करेंगे। इसको फ्राई करने का ही बहुत अच्छा तरीका है दोस्तों, इसको फ्राई करने में ही बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अब मैंने यहाँ पे ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। इस कढ़ाई को मैं बार बार फ्राई करने के लिए ही, ऑयल के लिए ही यूज़ करता हूँ, इसलिए ऐसा थोड़ा कढ़ाई काला दिखाई दे रहा है। बाकी ऑयल थोड़ा सा ही गर्म करना है, हल्का सा ये गर्म हो गया है। ये थोड़ा सा मुझे ज़्यादा गर्म लग रहा था तो मैंने और इसके अंदर ऑयल मिक्स कर दिया है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, जो बालूशाही है वो वन बाय वन करके इसके अंदर डालेंगे, लेकिन पहले एक ही पीस डालेंगे। हमें टेम्परेचर चेक करना है। देखिए बिल्कुल जब हमने इसको एक पीस डाला है तो बिल्कुल हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं, मतलब कि ऑयल बहुत कम गर्म है। अगर मैं इस ऑयल में हाथ भी लगा दूँ ना तब भी मेरा हाथ जलेगा नहीं, मतलब इतना कम गर्म है। तो बहुत ही कम टेम्परेचर रखना है जब हम इस बालूशाही को इसके अंदर डालेंगे, ताकि ये खस्ता हो सके और बिल्कुल अच्छे से फूल सके। तभी ये अच्छे से फूलेंगे जब बिल्कुल लो टेम्परेचर पे ही आप इसको इसके अंदर डालेंगे। और हाँ, ये जो बालूशाही है इसको आपने कढ़ाई के साथ इस तरह से हिलाना है, आपने कोई भी करछी या चम्मच वगैरह इसके अंदर टच नहीं करना है। और गैस का फ्लेम अभी बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है जब तक कि ये सारे ऊपर की तैरने ना लग जाएं। ये देखिए जो पहले हमने डाला था वो बिल्कुल इस तरह से तैरने लग गया है। जब तक इस तरह से सारे बालूशाही इसके ऊपर की तरफ तैरने ना लगे तब तक हमें इसको इस तरह से गैस को लो फ्लेम पे ही रखना है और सभी बालूशाही को ऊपर की तरफ आने तक का वेट करना है। जब इस तरह से ऊपर आ जाएं, बिल्कुल तैरने लग जाएं, बिल्कुल ऐसे फूल के ऊपर फ्लोट करने लग जाएं, तब गैस को हमें हाई फ्लेम पे कर देना है। गैस को हाई फ्लेम पे क्यों करना है? ताकि ये और ज़्यादा ना फूले। अगर हमने हाई फ्लेम पे नहीं किया तो ये और ज़्यादा फूल जाएंगे और फूल के फट भी जाएंगे। तो इसीलिए इनकी स्किन थोड़ी सी टाइट हो जाएगी हाई फ्लेम पे करने से और ये बिल्कुल फूलना बंद हो जाएंगे, यहीं पे स्टॉप हो जाएगा इनका फूलना। हल्का सा हाथ से टच करेंगे तो ये थोड़ी सी जो स्किन है इनकी एक मिनट में टाइट लगने लग जाएगी। तब जब एक मिनट हाई फ्लेम पे किए हुए हो जाएं तो वापस से लो फ्लेम पे करना है और इसको इस तरह से दोनों तरफ से पलटते हुए ब्राउन करना है। ये देखिए अब इसको हम पलट देंगे क्योंकि अब ये बिल्कुल टाइट हो चुका है, मतलब कि हल्के हल्के से इसकी जो स्किन है वो टाइट हो गई है। तो अब ये नहीं फटेंगे, अब ये फूलेंगे भी नहीं इससे ज़्यादा, अब इससे ज़्यादा ये फटेंगे भी नहीं। बस इतना ही खस्ता हमें करना होता है।
अब हमें क्या करना है, एक और काम करना है जो कि है इसको पकाना है। लो फ्लेम पे इसको बिल्कुल लो फ्लेम कर देना है और आपने इसे 15 से 20 मिनट तक आपको पकाना है दोनों तरफ से। और ये पकेंगे तभी जब आप इसे 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे बिल्कुल अच्छी तरह से लो फ्लेम पे तभी, क्योंकि अगर आपने ज़रा सी भी जल्दबाजी की, अगर आपने हाई फ्लेम पे करके इसको जल्दी ब्राउन करने की कोशिश की तो ब्राउन तो हो जाएंगे लेकिन ये बिल्कुल अंदर से कच्चे रहेंगे। तो अंदर से पकाने के लिए इसको 15 से 20 मिनट लो फ्लेम पर ज़रूर फ्राई करना। देखिए जब इस तरह से बिल्कुल अच्छे से 20 मिनट में कलर आ जाए, ऐसे ब्राउन हो जाए, तब हमें निकाल लेना है। और हाँ, एक टिप्स मैं आपको और, और देता हूँ, जब आप इसे ऑयल में से निकालें तो एक मिनट पहले गैस का फ्लेम जो है वो हाई पे कर देना है ताकि इसके अंदर ऑयल ना भरे, मतलब कि ऑयल ही नहीं होंगे फिर बालूशाही आपके अगर आप हाई फ्लेम पे कर देंगे तो। ये देखिए अब हमारे जो बालूशाही है बिल्कुल अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। अब हमने इसको निकाल लिया है। अब हम इसको दूसरी कढ़ाई में चाशनी के अंदर डिप करेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए एक मैंने दूसरी कढ़ाई लिया है जिसके अंदर 200 ग्राम चीनी, मतलब कि एक कप चीनी, आधा कप पानी डाला है, 100 एम एल पानी, 200 ग्राम चीनी और 100 एम एल पानी, मतलब कि जितना चीनी उसका हाफ पानी डालना होता है। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद उबाल लेंगे। जैसे ही हमारी चाशनी उबल जाएगी, हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। थोड़ा सा केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर, जो भी आपके पास है, इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो, जो भी आपके पास है आप डाल सकते हो यहाँ पे। उसके बाद हमें इसको उबालना है। जैसे ही हमारी चाशनी उबल जाएगी ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आपने देखा होगा कि बालूशाही के अंदर दो तीन तरह की चाशनी लगाई जाती है, मतलब कि दो तीन तरह की चाशनी के अंदर इसको डिप किया जाता है। एक जो चाशनी होती है जो इसके ऊपर क्रिस्टलाइज नहीं होगी, एक जो चाशनी होती है जो इसके ऊपर पाउडर जैसे बन जाएगी। तो हमें पाउडर जैसा अगर बनाना है तो आप यहाँ पे इस तरह से एक तार वाली चाशनी रखें, या फिर अगर पाउडर नहीं बनाना है, इसके ऊपर अंदर सिर्फ चाशनी ही भरनी है, तो फिर चाशनी को बिल्कुल हल्की वाली तार रखें, मतलब कि बिल्कुल पतली सी तार, बिल्कुल चिपचिपी वाली चाशनी। तो मैंने वैसे ही रखा है, बिल्कुल हल्की सी तार, बिल्कुल पतली सी, बिल्कुल चिपचिपी सी है चाशनी हमारी, मतलब कि इसके ऊपर पाउडर जैसा हमें नहीं बनाना है शुगर सिरप का, तो ये बाद में पाउडर नहीं बनेगा। क्योंकि हमें जब घर में खाने के लिए बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा इसको मीठा करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा चीनी इसके ऊपर कोट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको क्या करें कि बस चाशनी में डालें और पाँच मिनट तक इसके अंदर ऐसे मिक्स करें और दो तीन मिनट के लिए आप इसको ऐसे छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद आपने इसको निकाल लेना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप चाशनी को थोड़ा सा एक तार वाली रखें, मतलब कि एक तार वाली चाशनी बनाएं, गाढ़ी करें चाशनी को थोड़ा सा, और उसके बाद दो तीन मिनट तक इसको चलाते रहे तो ये जो सारी चाशनी है ये इसके ऊपर क्रिस्टलाइज हो जाएगी, मतलब इसके ऊपर बन जाएगा, तो वो फिर ज़्यादा मीठा हो जाएगा। अगर घर पे खाने हैं तो आप कम मीठा भी रख सकते हो, जैसे भी आप रखना चाहो रख सकते हो। अभी हमने जो बनाया है इसके ऊपर पाउडर तो नहीं बना, लेकिन अंदर तक बिल्कुल चाशनी भरी हुई है। अगर मैं आपको दिखाऊं इसे तोड़ के तो आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा मॉइस्ट है, कितना बिल्कुल अंदर तक चाशनी ये भरी हुई है। अगर मैं तोड़ के दिखाता हूँ आपको, ये देखिए बिल्कुल अंदर तक चाशनी भरी हुई है और बिल्कुल अंदर कच्चा नहीं है और बिल्कुल लेयर बाय लेयर ये फूला हुआ है, बिल्कुल अंदर से आप देख ही सकते हो कितना परफेक्ट है ये।
तो इस तरह से हलवाई स्टाइल बालूशाही आप घर पे आसानी से कभी भी खाने का मन करे तो आप बना सकते हो।
सेकंड हम बनाएंगे फ्लावर बर्फ़ी, मतलब कि मैदे से बर्फ़ी बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट, एकदम मावा वाला फ्लेवर आएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हमें एक पैन चाहिए होगा जिसके अंदर हमें चाहिए आधा कप घी। घी मैंने यहाँ पे लिया है देसी घी, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास घी है आप डाल सकते हैं। आधा कप यानी कि 125 ग्राम है। इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे, जैसे ही थोड़ा सा ये गर्म हो जाएगा उसके बाद हम एक कप भर के इसके अंदर मैदा डालेंगे। ग्राम में बताऊं तो ये 180 ग्राम के करीब है, मतलब कि एक कप है। आप कम ज़्यादा करके भी यूज़ कर सकते हो, मैदा कम कर सकते हो। और मैंने यहाँ पे ऑलरेडी घी जो है वो कम ही डाला है, 125 ग्राम। जितना मैदा होता है उतना ही क्वांटिटी में घी भी डाला जाता है। हलवाई सेम क्वांटिटी यूज़ करते हैं, लेकिन हम यहाँ पे घर पे बना रहे हैं तो इसलिए हमने कम डाला है। अब इसे लगातार चार से पाँच मिनट हमें इसे भूनना है, जब तक कि हल्का सा ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और ये वो छोड़ने ना लग जाए, तब तक हम इसको भूनेंगे। अभी आप देख सकते हो कि सूखा सूखा लग रहा होगा, लेकिन अभी ये काफ़ी सारा घी छोड़ना स्टार्ट करेगा जैसे जैसे ये भूनता जाएगा। तो हमें इसे तीन से चार मिनट या पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे भूनना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। इसका कलर हमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है क्योंकि हमें इस बर्फ़ी को वाइट ही रखना होता है, तो इसलिए हम इसका कलर तो बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे। बस लो फ्लेम पे इसको तीन से चार मिनट इस तरह से भूनेंगे ताकि कलर चेंज ना हो लेकिन कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए। देखिए इस तरह से घी छोड़ना इसने स्टार्ट कर दिया है, मतलब कि दो से तीन मिनट जैसे ही होते हैं तो ये घी छोड़ना स्टार्ट कर देता है। देखिए काफ़ी सारा इसने घी छोड़ दिया है लेकिन कलर अभी चेंज नहीं हुआ है। थोड़ा सा और भूनेंगे ताकि बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे इसके अंदर, मतलब कि टोटल हम पाँच मिनट इसको भूनेंगे लो फ्लेम पे। अब देखिए पाँच मिनट के बाद इसने काफ़ी सारा घी छोड़ दिया है, लेकिन अगर आप चेक करना चाहें तो ऐसे थोड़ा सा पानी छिड़क के जब आप देखेंगे तो इसमें छन छन करने की आवाज़ आएगी, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है, कच्चा नहीं है। मतलब कि हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाता है, हल्का सा बिल्कुल इसमें लाइट कलर रहेगा। और उसके बाद गैस को कर देंगे बंद और थोड़ा सा साइड में रखेंगे इसको थोड़ी देर के लिए। अब एक दूसरे पैन में हम यहाँ पे चीनी लेंगे एक कप। जितना मैदा हमने यूज़ किया था ना उतना ही चीनी हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। एक कप चीनी मतलब कि 180 ग्राम है और 100 ml हम डालेंगे इसमें पानी, मतलब कि आधा कप पानी डालेंगे। जितना चीनी है उसका हाफ आप पानी डाल सकते हो। एक बार इसको उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद एक मिनट इसको उबालना है ताकि जो हमारी चाशनी है, जो शुगर सिरप है, वो एक तार वाली बन जाए। जब एक तार वाली चाशनी बन जाएगी तो इसको ऐसे हाथ से चेक करना है, एक मिनट उबलते हुए हो जाए तब अगर इस तरह से चेक करेंगे तो ऐसे हल्की सी तार बनने लग जाएगी। अगर ये ऐसी तार बन रही है तो इसका मतलब हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है। ये देखिए तार बन रही है ना, तो इसका मतलब चाशनी बिल्कुल रेडी है। गैस को हम कर देंगे बंद और गैस को बंद करने के बाद अब हमें बिल्कुल भी गैस को ऑन नहीं करना है।
अब हम सिर्फ इसको ठंडा करेंगे, सभी चीज़ों को मिक्स करके, मिक्स भी करते रहेंगे और ठंडा भी करते रहेंगे। तो ये देखिए, अब मैंने इसको गैस पे रखा ज़रूर है दूसरे पैन को, लेकिन गैस ऑन नहीं है, बिल्कुल गैस को अब बंद रखना है, करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो हमने यहाँ पे मैदे को जो भून के रखा था, इसके अंदर हमें एक और चीज़ ऐड करना है जो कि है मिल्क पाउडर, थोड़ा सा मावा जैसा टेक्सचर के लिए। इसे मैंने पहले इसलिए नहीं डाला ताकि ये बहुत ज़्यादा गर्म था और गर्म होने की वजह से मिल्क पाउडर जले ना, इसलिए मैंने पहले नहीं डाला। और अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो हम इसके अंदर मिल्क पाउडर डालेंगे आधा कप। आधा कप मिल्क पाउडर मतलब कि 50 ग्राम के करीब हम डालेंगे इसमें, मतलब कि धीरे धीरे करके डालना है और अच्छे से इसको मिक्स करते जाना है। घी जो एक्स्ट्रा था वो मिल्क पाउडर बिल्कुल अच्छे से सोख लेगा और बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा मिल्क पाउडर घी की वजह से। और घी की वजह से ही इसके अंदर कोई लम्स और कोई गुठलियां वगैरह नहीं आएंगी। अगर हम चाहें तो इसको बाद में भी डाल सकते थे मिल्क पाउडर को, मतलब कि चाशनी वगैरह मिक्स करने के बाद भी मिक्स कर सकते थे, लेकिन जब बाद में डालेंगे ना तो इसके अंदर कोई लम्स और गुठलियां वगैरह बन सकती हैं। तो इसीलिए हम इस टाइम पे घी के साथ इसको मिक्स कर रहे हैं ताकि जो चाशनी जब हम इसके अंदर डालें तो इसमें कोई लम्स और कोई गुठली वगैरह ना बने। बस तो अब मिल्क पाउडर को अच्छे से मिक्स करने के बाद ये जो हमारा मिक्स है ये बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम चाशनी डालेंगे तो कोई लम्स और कोई गुठली वगैरह इसके अंदर नहीं आएगी, बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल आराम से ये मिक्स हो जाएगा। तो बस अब गैस को बंद ही रखना है और जो चाशनी है वो अभी काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो हम इसके अंदर डाल के मिक्स कर देंगे बिल्कुल अच्छी तरह से। ये देखिए, तो जो चाशनी है वो एक तार वाली होनी चाहिए। अगर एक तार वाली चाशनी नहीं है तो आपकी बर्फ़ी सेट नहीं होगी। अगर एक तार से ज़्यादा है चाशनी, मतलब कि बहुत ज़्यादा मोटी मोटी उसमें तार बन रही है, तो इसका मतलब आपकी बर्फ़ी बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। इसीलिए कोशिश करें कि एक पतली सी तार ही बननी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी चाशनी ना हो और बहुत ज़्यादा पतली भी ना हो, हल्की सी एक पतली सी तार बननी चाहिए। तो इसका मतलब आपकी बर्फ़ी जो है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, सॉफ्ट भी रहेगी और बिल्कुल अच्छे से। तो बस इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ये एकदम स्मूथ टेक्सचर के साथ बिल्कुल रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर अगर आपके पास है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो आप क्या कर सकते हो, इस बर्फ़ी में आप थोड़ा सा वनीला पाउडर भी डाल सकते हो, तो आपकी ये बर्फ़ी वनीला फ्लेवर वाली बन के रेडी हो जाएगी। आपने देखा होगा कि हलवाई की दुकान पे वनीला फ्लेवर वाली आइसक्रीम वाली जो बर्फ़ी होती है वो मिलती है, तो आप इस तरह से बना सकते हो इसमें वनीला पाउडर डाल के। अब इसको मैं पंखे के नीचे थोड़ी देर तक ठंडा कर लेता हूँ और अब इसको हमें ठंडा ही करना है। ठंडा करते जाएंगे जैसे जैसे ये डो की फॉर्म में बनता जाएगा, मतलब ये गाढ़ा होता जाएगा बिल्कुल। ये देखिए जैसे जैसे ये ठंडा होता जा रहा है ये काफ़ी थिक होता जा रहा है और पैन को भी इसने छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। बस थोड़ा सा इसे और ठंडा करेंगे, थोड़ा और डो जैसा इसे ये बनाएंगे, उसके बाद हम इसको किसी बर्फ़ी वाली ट्रे वगैरह में हम डालेंगे। तब तक हम ट्रे को रेडी कर लेते हैं। कोई भी बर्फ़ी वाली ट्रे हो आपके पास, कोई थाली हो या फिर कोई प्लेट वगैरह जो भी आपके पास है, के, केक टिन हो, जो भी आपके पास है बर्फ़ी के लिए, आप उसको रेडी कर सकते हो। ऐसे थोड़ा सा ऑयल लगा के रेडी कर सकते हो।
अगर आपको इसे बर्फ़ी को उल्टा करके निकालना है सारी बर्फ़ी को, तब आप इसके नीचे बटर पेपर इस तरह से लगा सकते हो। ये देखिए, अब बटर पेपर मैंने इसके नीचे लगा दिया है। इसके ऊपर थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट वगैरह जो भी आपके पास है डाल सकते हैं। यहाँ पे कटे हुए पिस्ता बादाम मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहो तो काजू बादाम पिस्ता जो भी आपके पास है सब कुछ इसके अंदर डाल सकते हो, जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास है। ये देखिए, अब इसके ऊपर हम ये जो बर्फ़ी है वो हम डाल देंगे। बर्फ़ी का मिक्स ये एकदम से ठंडा नहीं है, मतलब कि अभी थोड़ा-थोड़ा गर्म है। जब थोड़ा-थोड़ा गर्म रहे, इस तरह का रहे, तभी आपने इसको डाल देना है। मतलब कि ये बिल्कुल जब ठंडा हो जाएगा और बिल्कुल लिक्विड ही रहेगा तो इसका मतलब आपकी बर्फ़ी सेट नहीं होगी। तो अगर आप देखें कि ये ठंडा होने के साथ साथ थिक हो रहा है, गाढ़ा भी हो रहा है, तो इसका मतलब बर्फ़ी सेट हो जाएगी। अगर ये बहुत ज़्यादा लिक्विड ही है और ठंडा भी हो चुका है और सेट नहीं हो रहा है, डो जैसा नहीं बन रहा है, तो आप इसको थोड़ा सा पैन में पका सकते हो। अगर ये बर्फ़ी सेट ना हो तब भी आप इसको पलट के वापस से पैन में पका सकते हो। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि हमारी बर्फ़ी सेट नहीं हुई है तो हम इसको क्या करें। आपकी जो चाशनी है वो एक तार वाली रहेगी तो बिल्कुल अच्छे से सेट भी हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं हुई है तो आप इसको पलट के एक पैन में इसको थोड़ी देर तक चार से पाँच मिनट तक और पका सकते हैं। उसके बाद फिर से सेट कर सकते हैं, तो आपकी बर्फ़ी सेट हो जाएगी।
हैं।
अब ये बिल्कुल रेडी है, इसको हमने फैला दिया है। अब हमें इसे दो तीन घंटे के लिए रख देंगे सेट करने के लिए। तो दो घंटे काफ़ी है, एक से दो घंटे आप रख सकते हो उसको। आप एक घंटे के लिए चाहो तो फ्रिज में भी रख देंगे तब भी सेट हो जाएगी, लेकिन फ्रिज में वैसे नहीं रखते हैं हलवाई, आप ऐसे ही रूम टेम्परेचर पे भी रखेंगे तब भी अच्छे से बर्फ़ी सेट हो जाएगी। अब इसको हल्का हल्का इस तरह से टैप करेंगे जो चारों साइड से, तो ये साइड अपने आप ही निकल जाएगा। उसके बाद इसको हम उल्टा करेंगे और ये अपने आप ही निकल के आ जाएगा इस तरह से। देखिए बिल्कुल हमने इसको निकाल लिया है, बटर पेपर को भी हटा देते हैं और ये हमारी बर्फ़ी बिल्कुल अच्छे से सेट होके रेडी है। अब इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। मैंने ये थोड़ा सा बोर्ड जो है वो चेंज कर लिया है क्योंकि उसमें थोड़ा कलर अच्छा दिखाई नहीं दे रहा था। अब हम क्या करेंगे, इसको पीसेस में कट कर लेंगे और काफ़ी अच्छे जो भी साइज़ के पीसेस आप बनाना चाहते हैं वैसे आप बना सकते हैं, वैसे आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। और अगर मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाऊं तो एकदम मावा बर्फ़ी जैसा है, बिल्कुल जैसे हलवाई की दुकान पे आप मिल्क पाउडर वाली या फिर मैदे वाली बर्फ़ी जो देखते हैं ना, वैसे ही है बिल्कुल सेम टू सेम। और कोई अगर खा रहा है तो उसको पता भी नहीं लगेगा कि ये मावा बर्फ़ी है या फिर आपने घर पे बनाई है या फिर आप मार्केट से लेके आए हैं। तो ये बहुत ही आसान रेसिपी और बहुत ही जल्दी बनने वाली और बहुत ही कम बजट में बनने वाली बर्फ़ी है। तो
थर्ड हम बनाएंगे बेसन की बर्फ़ी, वो भी विदाउट घी तेल, बिना घी तेल के बनाएंगे।
यहाँ पे सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में लिया है बेसन। बेसन आप कोई भी ले सकते हो, इसकी जगह पे गेहूं का आटा भी ले सकते हो, जो भी लेना है आप ले सकते हो। यहाँ पे मैदा भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद जो बेसन हमने डाला है वो करीब सवा कप के करीब है, मतलब कि ग्राम में बताऊं तो ये 200 ग्राम बेसन है, सवा कप करीब। और उसके बाद हम इसको अच्छे से भूने हाई में डाल के इससे सूखा भूनने से क्या होगा कि ये हल्का सा दानेदार भी हो जाएगा और ये बिल्कुल परफेक्ट भी हो जाएगा। और इसे बहुत ही अच्छे से भूनना है क्योंकि हमने इसमें कोई घी वगैरह का यूज़ नहीं किया है, तो इसे सूखा ही हमें थोड़ा अच्छे से ब्राउन करना होगा, तभी इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छे से आएगा। अदरवाइज़ जो घी होता है, घी की हम जब घी में इसको भूनते हैं तो फिर ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि घी की वजह से टेस्ट तो काफ़ी ज़्यादा आ जाता है और घी की वजह से ये भुन भी जाता है, तो उसे कम भी भूनते हैं तब भी चल जाता है। लेकिन ये जो आप देख रहे हो बेसन, इसे हमें सूखा ही भूनना है, तो इसलिए हमें बिल्कुल अच्छे से भूनना पड़ेगा ताकि इसके अंदर हम एक टेस्ट को दे सकें। मतलब कि बिना घी और बिना चाशनी के है तो बहुत सिंपल है, वैसे बहुत सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन टेस्ट भी तो आना चाहिए, तो इसीलिए हमने यहाँ पे इस तरह से बिल्कुल अच्छे से इसको ब्राउन भून लिया है। जब तक कि इतना ब्राउन ना हो जाए तब तक आपने इसको भूनना है। और ये रेसिपी आप किसी भी चीज़ के साथ फॉलो कर सकते हो, मतलब कि हमने यहाँ पे बनाया है, आप गेहूँ के आटे का यूज़ कर सकते हो, आप यहाँ पे मैदा यूज़ कर सकते हो, जो भी आपके पास है बना सकते हो। अच्छा, इस तरह से भूनने से कभी-कभी बेसन जल भी सकता है, तो इसीलिए आप ध्यान रखें कि इसको लो फ्लेम या फिर मीडियम फ्लेम पे आपने इसे भूनना है और करीब 10 से 12 मिनट के लिए भूनना है। फ्लेम को बिल्कुल भी हाई मत करना, नहीं तो कब जल जाएगा बेसन पता ही नहीं लगेगा। तो इसीलिए बिल्कुल लो फ्लेम पे या फिर मीडियम फ्लेम पे आपने भूनना है, बिल्कुल जब इतना ब्राउन ना हो जाए तब तक। ये देखिए काफ़ी अच्छा ब्राउन है, तो बस ये भून चुका है। तो अब हम यहाँ पे दो तीन चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे टेस्ट बढ़ाने के लिए आप कोकोनट का पाउडर थोड़ा सा इसके अंदर ऐड कर सकते हो, थोड़ा सा मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहो तो दूध भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने दूध नहीं यूज़ किया, मैंने यहाँ पे पानी का यूज़ किया है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलेंगे कि अगर दूध ऐड करेंगे तो वो फिर मोहन थाल की तरफ इसका जो टेस्ट है वो चला जाएगा। तो मोहन थाल हमें नहीं बनाना, हमें इसका बनाना है बेसन की बर्फ़ी, मतलब कि बहुत सिंपल वाली, बिल्कुल घी और बिल्कुल चाशनी को स्किप करके। हमने यहाँ पे पानी डाला है एक कप, मतलब कि आधा आधा कप करके दो बार में हमने पानी इसमें डाला है, तो एक कप टोटल पानी डाला है। ग्राम में बताऊं, एमएल में बताऊं तो 250 ml पानी हमने इसके अंदर यूज़ किया है। अब जो चीनी हम इसके अंदर यूज़ करेंगे वो चीनी भी आप चाहे तो गुड़ यूज़ कर सकते हो, चाहे चीनी यूज़ कर सकते हो, चाहे मिश्री वगैरह, खांड वगैरह जो बूरा खांड आता है वो यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे जो बूरा खांड है वो यूज़ किया है, मतलब कि पिसी हुई चीनी एक कप डाला है। ग्राम में बताऊँ तो डेढ़ सौ ग्राम है। ये हल्का सा पाउडर फॉर्म में होता है लेकिन दरदरा होता है, मतलब कि बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं होता। तो आप चाहो तो बिल्कुल पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, जो घर में नॉर्मल चीनी होती है आप उसको मिक्सी में पीस के भी आप डाल सकते हो इसके अंदर। बस अब इसको अच्छे से मिक्स करना है, जब तक मिक्स करना है तब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से कंबाइन ना हो जाए और जो चीनी है वो बिल्कुल अच्छे से पिघल ना जाए इसके अंदर। ये देखिए, और ये कितनी टेस्टी लग रही है देखने में ही, कितना परफेक्ट इसको ब्राउन हमने किया है। तो ब्राउन करने की वजह से इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आने वाला है। मतलब कि जो लोग घी नहीं खाते वो आप इसे बना सकते हो। तो बिना घी के बहुत ही सिंपल रेसिपी है, सिर्फ दो चीज़ों से, इसमें चीनी और बेसन, सिर्फ दो चीज़ों का ही यूज़ हुआ है। तो आप कोई भी तरीके से आप इसको बना सकते हो। दो तीन तरीके हैं बनाने के, इसके अंदर और भी चीज़ें डाल सकते हो, जैसे मैंने बताया कोकोनट पाउडर डेसिकेटेड वाला, या फिर मिल्क पाउडर, या फिर काजू और बादाम का पाउडर पीस के आप इसके अंदर डाल सकते हो टेस्ट वगैरह बढ़ाने के लिए। जो भी आप इसके अंदर चेंजेस करना चाहेंगे वो हो जाएगा। अब आप अच्छी तरह से इसको मिक्स करें, तब तक पकाना है जब तक कि ये बिल्कुल टाइट ना हो जाए और ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी ना हो जाए, मतलब कि बर्फ़ी की तरह बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी ना हो जाए तब तक हमें इसको पकाना है। बहुत ज़्यादा नहीं, बस चीनी को मेल्ट होने तक ही पकाना है। चीनी बिल्कुल पिघल गई है, आप देख ही सकते हो। तो बस इसको हमें और ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा इलायची का पाउडर आप इसके अंदर डालना चाहे तो डाल सकते हैं। इलायची का पाउडर मैंने थोड़ा सा इसके अंदर डाल दिया है। बाकी ये सेट होने के लिए रेडी है, लेकिन अगर आप इसे थोड़ा जल्दी सेट करना चाहते हो, जैसे एक घंटे में, फिर इसे थोड़ा सा और पका लें। अगर आपको इसे चार से पाँच घंटे में सेट करना है या फिर ओवरनाइट इसको रखना है, तब तो इस टाइम पर आप गैस बंद कर सकते हो, बिल्कुल ठीक है। इस टाइम पर चार से पाँच घंटे में ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। लेकिन अगर मैं आपको चेक करके दिखाऊं तो बस आपने क्या करना है, इस तरह से थोड़ा सा उठाना है। अगर आप इसको अपने हाथ में इस तरह से घुमाएंगे तो ये आपके हाथ में नहीं चिपकेगा। तो अगर ये आपके हाथ में नहीं चिपक रहा तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है। तो अब हम इसको किसी थाली में, किसी ट्रे में डाल सकते हैं। तो बस मैंने यहाँ पे क्या किया, एक ट्रे को थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया है, जिसके अंदर हम इस बर्फ़ी को सेट करेंगे। कोई भी ट्रे, कोई भी थाली या कोई केक टिन वगैरह जो भी आपके पास है आप यूज़ कर सकते हो। उसके अंदर हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे और अच्छी तरह स्पैचुला से हम इसको फैला देंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। और इसके ऊपर थोड़ा सा हम ड्राई फ्रूट डालेंगे, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल लगा देना है ताकि जो ड्राई फ्रूट है वो बिल्कुल अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाए। और थोड़ा सा ऑयल मैंने इसलिए लगाया ताकि ऊपर से थोड़ी सी शाइनिंग आए, मतलब कि इसके अंदर घी वगैरह यूज़ नहीं है तो ऑयल थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ऊपर की तरफ लगा दिया है बस। बाकी ऑयल नहीं भी लगाएंगे तभी चल जाएगा। बस मैंने ड्राई फ्रूट वगैरह को चिपकाने के लिए इसके ऑयल लगाया है, थोड़ा शाइनिंग भी बढ़ जाएगा इसके ऊपर और बिल्कुल अच्छे से ड्राई फ्रूट चिपक भी जाएंगे। बस इसे चार से पाँच घंटे के लिए रख देना है सेट होने के लिए। और चार से पाँच घंटे के बाद जब इसको हम कट करेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है ये बर्फ़ी। तो बस इसे कोई भी तरह से, किसी भी तरह से, किसी भी एंगल से, कोई भी पीसेस में आप इसे कट कर सकते हो, जैसे भी आप चाहो वैसे इसकी कटिंग कर सकते हो। मैं यहाँ पे नॉर्मली स्क्वायर पीसेस में ही इसको कट कर रहा हूँ, जैसे हम स्क्वायर पीसेस में हलवाई की दुकान पे कट करते हैं वैसे ही मैंने इसको कट कर लिया है इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी हमारी रेडी है। अब इसको हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे वन बाय वन पीसेस। ऐसे चाकू को इसके नीचे से मारेंगे तो ये निकल के आ जाएगा। अगर मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाऊं तो ये आप देख सकते हो कितना परफेक्ट है और देखने में कितना अच्छा लग रहा है और एकदम अंदर से दानेदार है, मतलब कि हल्का सा दानेदार है क्योंकि हमने इसको ड्राई भूना है तो ड्राई भूनने की वजह से ये हल्का सा दानेदार होता है। आप चाहो तो मोटा बेसन यूज़ कर सकते हो तो ज़्यादा दानेदार रहेगा ये। तो मैंने मोटा बेसन नहीं यूज़ किया है, आप चाहो तो बारीक या मोटा जो मर्जी यूज़ कर सकते हो तो उससे काफ़ी अच्छा टेक्सचर रहेगा। अभी ये जो कलर एक्चुअल में दिखाई दे रहा है यहाँ पे लाइटिंग की वजह से, ये एक्चुअल में है नहीं, हल्का सा ही ब्राउन है, बहुत ज़्यादा ये ब्राउन नहीं है, लेकिन ये इसमें बहुत ज़्यादा डार्क दिखाई दे रहा है।
एक्चुअल में कलर मैं आपको लाइटिंग वगैरह बंद करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इसका एक्चुअल कलर है, तो काफ़ी अच्छा ब्राउन कलर इसके ऊपर आया है।
फोर्थ रेसिपी हम बनाएंगे ब्रेड चाप की रेसिपी, जो कि हलवाई की दुकान पर भी बनाना सीखेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले इस मिठाई को बनाने के लिए हमें ब्रेड चाहिए, तो जितना भी चाहो आप ब्रेड ले सकते हो। मैंने यहाँ पे हलवाई की दुकान पे ही बना रहे हैं तो चार पैकेट ब्रेड लिया है, जो नॉर्मली चालीस रुपए वाले ब्रेड होते हैं वही वाला पैकेट है। अब इसका हमें क्या करना है, इसके आप अगर चाहो तो इसके जो साइड का ब्राउन वाला पार्ट है उसको आप काट के निकाल भी सकते हो, लेकिन अगर आपको इसका कोई साइड से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसे रख भी सकते हो। अब इसका मैंने जो साइड वाला पार्ट है वो इस तरह से काट के निकाल दिया है। वैसे ज़्यादातर अगर काट के निकाल दे तो अच्छा रहता है, लेकिन अगर नहीं भी निकालेंगे तब भी ठीक है। अब इसको हम चार पीस में इस तरह से कट कर लेंगे, तो जो भी साइज़ का आपको पीस रखना है उस हिसाब से आपको इसे कट करना है। अब ये देखिए इतने बड़े बड़े पीसेस इसके बन के रेडी होंगे, बर्फ़ी की तरह, जैसे बर्फ़ी का पीस होता है ना उतने बड़े ही पीस हमें रखना है। अगर आपको इसे ऊपर वाला पार्ट या फिर साइड वाला पार्ट इसका नहीं फेंकना है तो आप इसे इस तरह से भी कटिंग कर सकते हो। देखिए आप इसका बिना साइड निकाले भी आप इसको काट के रेडी कर सकते हो। तो सारे पैकेट हमने काट के रेडी कर लिया है। अब इस सभी ब्रेड को हमें फ्राई करना है, या फिर आप चाहो तो इसे तवे पे टोस्ट भी कर सकते हो या फ्राई भी कर सकते हो। अगर आप घर पे बना रहे हो तो तवे पे बिना घी या बिना बटर के भी आप टोस्ट कर सकते हो थोड़ा सा, लेकिन हलवाई के हिसाब से जैसे बनता है वो सारी रेसिपी मैं आपको बता रहा हूँ। तो हलवाई इसको डीप फ्राई करते हैं। ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, एक दो पीस पहले डाल के देखे, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, बस जैसे नॉर्मली पकोड़े वगैरह फ्राई करते हैं ना वैसे ही फ्राई कर लेना है इसको, बस ऐसे टोस्ट की तरह फ्राई कर लेना है, ऐसे ब्राउन हो जाए थोड़ा सा। ये देखिए ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। अब इसे दो तीन मिनट तक इसको फ्राई करेंगे ताकि ये बिल्कुल क्रंची और बिल्कुल ये ब्राउन हो जाए।
अच्छा, मैं
हलवाई की एक सीक्रेट आपको बताऊं इस वीडियो में, ये देखिए जो ऑयल मैं फ्राई कर रहा हूँ, जिस ऑयल में, इस ऑयल में ऑलरेडी मैंने बहुत सारी चीज़ें फ्राई की है। हलवाई समोसे भी फ्राई हुए हैं और बहुत सारे शक्कर पारे, बालूशाही, मिठाई वगैरह बहुत सारी जितनी भी होती है वो फ्राई होते रहते हैं इस ऑयल में। तो उससे क्या होता है कि ऑयल का जो टेस्ट है वो सारी मिठाइयों का टेस्ट ऑयल में भी आ जाता है। तो इससे क्या होगा कि कई फ्लेवर इसके अंदर अपने आप ही आ जाएंगे। तो इसीलिए जब हलवाई की दुकान पे हम कोई भी चीज़ परचेस करते हैं तो वो टेस्टी होता है, लेकिन जब सेम चीज़ हम घर पे बनाते हैं तो वो इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं होता, क्योंकि ये जो ऑयल है जिसके अंदर हम फ्राई कर रहे हैं इसमें बहुत सारे टेस्ट है, बहुत सारी मिठाइयों का टेस्ट है, बहुत सारी चीज़ें हमने इसके अंदर फ्राई की है। समोसे वगैरह फ्राई करने की वजह से थोड़ा सा नमकीन टेस्ट भी इसके अंदर आएगा। तो ये सब ऑयल की वजह से होता है। तो ऑयल में बहुत सारा टेस्ट होता है और इससे क्या होता है कि बार बार इसी में फ्राई करते रहते हैं, इसी में रिफिल करते रहते हैं ऑयल को, और ये टेस्टी ऑयल बना ही रहता है। तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा हलवाई की दुकान की मिठाइयाँ टेस्टी होती हैं। अभी इस तरह से जब ये बिल्कुल ब्राउन हो जाए तो हमें निकाल लेना है इसको। अभी इस टेस्टी बनने का और क्या रीज़न है मैं आगे आपको और भी बताऊंगा। ये देखिए, पहले इसको हमने इस तरह से ब्राउन करके निकाल लिया है। तो दो पार्ट में हम फ्राई करेंगे इसको, क्योंकि ब्रेड थोड़ा ज़्यादा था। ऐसे ही अब हम दूसरा बैच भी फ्राई करके हम इसको निकाल लेंगे। ये भी बिल्कुल इसी तरह से हमें ब्राउन कर लेना है। और आप इसे चाहो तो घर पे, अगर ऑयली ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप इसे तवे पे रोस्ट कर सकते हो, थोड़ा सा टोस्ट कर सकते हो, इसको जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं, घर पे बना रहे हैं तो। ये देखिए, अब ये सारे फ्राई हो चुके हैं। अब इसको हमें शुगर सिरप यानी कि चाशनी के अंदर हमें डिप करना है। अब देखिए, इसमें भी बहुत सारे सीक्रेट हैं। अब ये जो शुगर सिरप मेरे पास है ना, ये बहुत सारी चाशनी है, मतलब कि अलग अलग चीज़ों की चाशनी है। मतलब कि जैसे ये अभी पिंक कलर का थोड़ा सा लग रहा है तो ये चमचम की चाशनी है। चमचम, रसगुल्ले, Gulab jamun, जो कुछ हम यहाँ पे मिठाइयाँ बना, चाशनी काफ़ी सारी होती है, तो उसी में से हम चाशनी निकाल निकाल के उसको हम रीयूज़ करते रहते हैं। ये देखिए, अब क्या होगा कि इसमें बहुत सारी मिठाइयों का फ्लेवर भी है, टेस्ट भी है, इसके अंदर केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर भी है और बहुत सारे मिठाई जैसे Gulab jamun का टेस्ट भी है इसके अंदर, और इसमें रसगुल्ले का टेस्ट भी है, चमचम का भी है, और भी बहुत सारी मिठाइयाँ हैं जिसका इसके अंदर टेस्ट है। तो इस वजह से जब हम यही चाशनी हम यूज़ करेंगे तो क्या होगा कि इससे मिठाई का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। जब चाशनी एक बार अच्छे से उबल जाए तो हमें ये जो काला वाला झाग है इसको निकाल के फेंक देना है। लेकिन अगर आपके पास पुरानी चाशनी कोई नहीं है तो फिर आप क्या करोगे, आपने क्या करना है कि करीब चार से पाँच किलो चीनी और अगर जितना भी आप चीनी यूज़ कर रहे हो उसका हाफ पानी डाल के आपने इसको उबाल लेना है। मतलब कि जैसे चार किलो चीनी आपने लिया और दो लीटर पानी डाल के एक बार उबाल लेना, तो इस तरह की चाशनी बन जाएगी। और इसमें कोई तार नहीं बनानी, बस हल्की सी ऐसे चिपचिपी सी चाशनी होनी चाहिए, कोई तार वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये पुरानी चाशनी यूज़ करने का यही फ़ायदा होता है कि एक तो हमारी चाशनी भी यूज़ हो जाती है और एक तो टेस्ट भी इसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि बहुत सारे फ्लेवर इसके अंदर हैं। अब थोड़ा सा वैसे मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ, अगर आपके पास है तो केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर, जो भी आप इसके अंदर डालना चाहें डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने केवड़ा वाटर डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो ब्रेड हमने फ्राई करके रखा था वो जितनी ज़रूरत हो उतना ब्रेड हम इसके अंदर चाशनी में डाल के छोड़ देंगे इसको भीगने के लिए। गैस को मैंने बंद कर दिया। जब चाशनी उबल जाती है, चिपचिपी चाशनी जब बन जाती है तो गैस को बंद कर देना है। अब हमें इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे भीगने के लिए छोड़ देना है। अब थोड़ी देर नहीं, मतलब कि आप इसे चार से पाँच घंटे या फिर ओवरनाइट आप इसे जितना टाइम रखना चाहें रख सकते हैं। बस इसमें से निकालेंगे और मिठाई बनाना शुरू कर देंगे। अब इसे ऐसे ही हम चार से पाँच दिन तक भी चाशनी के अंदर ऐसे ही स्टोर करके रख सकते हैं, कोई फ्रिज वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप बना रहे हो, आपको बनाना ही है, तो आप दो घंटे के लिए कम से कम इसको भीगने के लिए छोड़ें। तो दो से तीन घंटे के बाद ये जो चाशनी है ये बिल्कुल अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगी ब्रेड में, और जो ब्रेड है वो बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल ऐसे मॉइस्ट।
अब ये मैं हाथ से इसलिए निकाल रहा हूँ क्योंकि किसी चीज़ से अब इसे नहीं निकाल सकते, नहीं तो टूट जाएंगे, तो हाथ से इसे हम निकाल लेंगे। और अब हम इस मिठाई को डेकोरेट करेंगे। सभी ये पहले हम निकाल लेते हैं चाशनी से। बहुत ज़्यादा चाशनी इसके अंदर भरी नहीं होनी चाहिए, थोड़ा एक्स्ट्रा शुगर सिरप निकल जाए। और उसके बाद हमें चाहिए एक बाउल में मावा। ये मावा आप खोया मावा कुछ भी आप ले सकते हो। इसकी जगह अगर आपके पास नहीं है तो आप बर्फ़ी को भी मैश करके यूज़ कर सकते हो। हलवाई की दुकान पर ऐसे ही होता है, बर्फ़ी को मैश करके यूज़ कर लेते हैं। और मावा भी होता है, मीठा भी होता है, नहीं भी मीठा होता, अगर मीठा नहीं भी रखेंगे तब भी चल जाएगा। उसके बाद हमें चाहिए थोड़ा सा 200 ग्राम के करीब डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर और थोड़ा सा उसमें चॉकलेट पाउडर, कोको पाउडर डालना है। कोको पाउडर या आधा छोटी चम्मच या एक चम्मच इसके अंदर मिक्स कर देना है। जितना भी आपको कम ज़्यादा पसंद है आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। इसमें कोई भी चेंजेस आप कर सकते हैं, ये ख़राब होने वाली रेसिपी नहीं है। आप इसमें कोई भी चेंजेस अगर आप अपनी मर्जी से करना चाहें कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद जो इस तरह से ब्रेड है इसके अंदर हम मावा की स्टफिंग करेंगे। मावा के अंदर ऑलरेडी मीठा डाला हुआ है, लेकिन अगर आप मीठा ज़्यादा नहीं पसंद करते तो आप खोया या जो मावा है इसके अंदर मीठा ना डालें, आप इसको बिल्कुल सिंपल खोया रखें। उसके बाद स्टफिंग करने के बाद दूसरा ब्रेड ऐसे सैंडविच की तरह बनाने के बाद इसके अंदर हम कोकोनट में इसको कोट कर लेंगे। अगर कोकोनट नहीं पसंद हो तो आप इसे ऐसे ही रख सकते हो, इसके ऊपर चीनी का पाउडर वगैरह कोट कर सकते हो, लेकिन चीनी का पाउडर हम इसलिए नहीं करते क्योंकि उससे फिर ज़्यादा मीठा हो जाएगा, इसलिए कोकोनट बहुत ईजी है और कोकोनट इसके ऊपर हम कोट कर देते हैं और ये लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद भी आता है। तो ये जो मिठाई बनाई जाती है वो ज़्यादातर फेस्टिवल्स में बनाई जाती है, तो फेस्टिवल के लिए हम ये बना रहे हैं। तो बस इसी तरीके से हमें सारे पीसेस बना के रेडी कर लेना है और ऐसे ही हमें इस ट्रे में ऐसे लगाते जाना है। ये देखिए कितना बढ़िया है, कितना क्रंची है, ऊपर और नीचे से थोड़ा सा क्रंचीनेस रहेगा, सॉफ्टनेस भी बहुत ज़्यादा रहेगी और बीच में एक मावा का लेयर रहेगा। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही परफेक्ट दिखने वाली रेसिपी है और इसे आप कभी भी घर पे कभी भी मीठा खाने का मन करे आप इसे बना के रेडी कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम बनाएंगे त्योहारों में बनने वाला बहुत ही फेमस बॉम्बे हलवा रेसिपी। ये बहुत ही ज़्यादा त्योहारों में बनाया जाता है।
चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले एक बाउल में हमने लिया है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर मतलब कि अरारोट भी ले सकते हो, कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हो, जो भी आपके पास है ले सकते हो। आधा कप मैंने यूज़ किया है, मतलब कि 50 ग्राम। अब इसमें पानी हम डालेंगे, डेढ़ कप पानी का हम यूज़ कर रहे हैं इस टाइम पे। यहाँ पे जो, जो भी कटोरी या जो भी चीज़ से आप कॉर्नफ्लावर का यूज़ करें उससे तीन गुना पानी ज़्यादा डालना होता है। मतलब कि आप एक कटोरी अगर कॉर्नफ्लावर हैं तो तीन कटोरी आप पानी डाल लें बस। अच्छे से इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसको हम साइड में रखेंगे थोड़ी देर के लिए। अब एक पैन हम लेंगे जिसमें हम चाशनी बनाएंगे। इसके लिए शुगर सिरप 200 ग्राम चीनी हमने यूज़ किया है, एक कप चीनी है ये, और आधा कप पानी हम इसके अंदर डालेंगे, मतलब कि 100 एम एल के करीब हम इसमें पानी डालेंगे।
अब अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और चाशनी को एक बार जब चाशनी एक बार उबाल आ जाए तो इसका मतलब कि हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है। वैसे हल्की सी इसके अंदर तार बननी चाहिए, बहुत ज़्यादा तार नहीं बनानी है, बस हल्की सी एक पतली सी इसके अंदर तार बननी चाहिए। आप इसके अंदर थोड़ा सा फ्लेवर के लिए रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर वगैरह भी डाल सकते हो। ये देखिए बिल्कुल हल्की सी पतली सी एक तार बन रही है, बहुत भारी तार नहीं बनानी, बस हल्की सी तार बननी चाहिए बस। तो उसके बाद हम इसको साइड में रख देंगे। अब ये चाशनी जो है ये बिल्कुल रेडी है। तो अब इसको हम साइड में रख देते हैं और इसी गैस पे हम कॉर्नफ्लावर बनाएंगे। तो बस इसको साइड में रख देना है। हमने दूसरा पैन रखा है और इस पैन में हम थोड़ा सा पहले घी डाल देंगे, हल्का सा आधा छोटी चम्मच। टोटल एक चौथाई कप के करीब, मतलब 50 ग्राम घी के करीब यूज़ होगा, लेकिन अभी के लिए हमने एक छोटी चम्मच या फिर आधा छोटी चम्मच डाल देना है स्टार्टिंग में। उसके बाद जो पानी और कॉर्नफ्लोर को मिक्स करके रखा था वो हम इस टाइम पे यहाँ पे डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर देना है और जब आप इसको डाल रहे हैं तो एक बार अच्छे से चला के डालना है, क्योंकि कॉर्नफ्लावर है तले में जाके जम जाता है, तो उसको करके डालना है। और जब आप इसे पैन में डालें तो आप इसे लगातार फुल स्पीड में इस तरह से चलाते रहें ताकि ये तुरंत ही गाढ़ा हो जाता है और ये लम्स या गुठलियाँ वगैरह ना बने, इसलिए आपको लगातार इसे चलाते रहना है। आप चाहो तो विस्क का भी यूज़ कर सकते हो, उससे भी आप इसको चला सकते हो लगातार। ये देखिए जैसे ही पैन गर्म हुआ तुरंत ही ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। देखिए बिल्कुल गाढ़ा होने लग गया है। तो जैसे जैसे ये हल्का सा हीट होने लग जाएगा पैन, वैसे ही ये तुरंत ही गाढ़ा होने लग जाएगा। देखिए बिल्कुल ये गाढ़ा होके एकदम जेल की तरह बन चुका है। अब इस टाइम पे इसे लगातार हमें 10-15 मिनट तक पकाना है, लेकिन जो सारी चीज़ें हैं वो हमें इस टाइम पे डालते जाना है, धीरे धीरे करके डालना है। अभी जैसे इस टाइम पे हमें सबसे पहले डालना होगा जो शुगर सिरप हमने बना के रखा है वो, तो शुगर सिरप हमें डालना है, वो भी धीरे धीरे करके हमें डालना है। तो जो शुगर सिरप है उसे आप किसी भी कड़छे से या फिर ऐसे ही धीरे धीरे करके डालना है, एक ही बार में नहीं डालना है। अगर हम एक ही बार में सारा शुगर सिरप डाल देंगे तो ये क्या होगा कि मिक्स नहीं होगा, ये अच्छे से गुठलियाँ वगैरह इसके अंदर बन जाएंगी। तो इसीलिए अच्छे से मिक्स करने के लिए थोड़ा थोड़ा शुगर सिरप इसके अंदर हम डालेंगे जो चाशनी है। तो पहले थोड़ा सा हमने डाला, अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद फिर से हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे। ऐसे करते करते चार से पाँच बार में आपने सारा जो शुगर सिरप है वो डालना है। तो मतलब धीरे धीरे करके डाल, आराम से ये मिक्स हो और बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए, इसके अंदर बिल्कुल मिक्स होना चाहिए, क्योंकि अगर हम एक ही बार में डाल देते हैं तो ये क्या होता है कि कॉर्नफ्लावर अलग हो जाता है और जो चाशनी है वो अलग हो जाएगी। तो उससे क्या होगा कि जेल जेली की तरह नहीं बनेगा, बिल्कुल अलग टाइप का बन जाएगा। तो इसीलिए धीरे धीरे करके चाशनी डालना ज़रूरी है। ये हलवाई की ट्रिक होती है और बिल्कुल हलवाई ऐसे ही बनाते हैं, हम लोग दुकान पे भी ऐसे ही बनाते हैं। बाकी अगर आप दुकान वाली वीडियो देखना चाहो तो मैंने वो भी अपलोड कर रखा है कि हम दुकान पे कैसे बनाते हैं, आप वो भी देख सकते हो बड़ी क्वांटिटी में। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो देख सकते हो। तो ये देखिए सारी जो शुगर सिरप है वो हमने इसके अंदर डाल दिया है, चाशनी हमने डाल दी है इसके अंदर।
अब अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब इसे लगातार हमें पकाते जाना है 10 से 15 मिनट तक। इसके अंदर बॉईल होना चाहिए, उबाल आना चाहिए। जब हम इसको पकाएं तो ये उबलना भी चाहिए। अभी तो हम चाशनी इसके अंदर डाल रहे थे तो इसलिए ये बॉईल नहीं हो रहा था, लेकिन अब हम इसको उबालेंगे, लगातार इसको पकाएंगे ताकि ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट भी होने लग जाए और ये एकदम जेली की तरह बन भी जाए, थिक हो जाए, मतलब कि सेट होने के लिए रेडी भी हो जाए। अच्छा, हलवाई की दुकानों पे थोड़ा सा नींबू का रस भी इस शुगर सिरप में, चाशनी में डाला जाता है ताकि जो हमारी चाशनी है वो क्रिस्टलाइज ना हो, हम इसको लॉन्ग टाइम तक स्टोर कर पाएँ। तो आप चाहो तो थोड़ा सा चाशनी के अंदर आप आधा छोटी चम्मच नींबू का रस डाल सकते हो अगर आप चाहो तो, लॉन्ग टाइम तक स्टोर करना है तो। अगर नहीं करना तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे एक दो दिन में खा के ख़त्म कर सकते हो। देखिए ये जेली की तरह बनने लग गया है। करीब इसको चलाते हुए मुझे पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और ये जेली वाले फॉर्म में आने लग गया है। तो इस टाइम पे जो जो चीज़ें हमें इसके अंदर और डालनी है, जैसे कि फूड कलर, कुछ ड्राई फ्रूट वगैरह, वो सब भी हम इसके अंदर डालते जाएंगे और घी भी अभी डालना है। तो थोड़ा सा पहले फूड कलर इसके अंदर हम डाल के मिक्स कर लेते हैं। जो भी कलर का आपको बनाना है आप इसे बना सकते हो। मैंने थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर इसके अंदर डाला है और चाहो तो आप रेड डाल सकते हो, येलो बना सकते हो इसको, आप चाहो पिंक कलर डाल सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे वो कलर का आप इसे बना सकते हो।
चलिए फूड कलर तो हमने डाल दिया है। अब इस टाइम पे ज़रूरी है कि इसमें हम घी डालें। घी हमें टोटल एक चौथाई कप डालना है, लेकिन एक एक चम्मच करके इसके अंदर डालना है। अभी हमने एक चम्मच घी इसके अंदर डाल दिया है। अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे ताकि घी बिल्कुल अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। अब उसके बाद धीरे धीरे करके जब ऐसे दो तीन मिनट इसको चलाते हुए हो जाए, एक बार ऐसे पकाते हुए हो जाए, तब उसके बाद फिर से हमें एक चम्मच घी इसके अंदर डालना है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ये बॉईल भी हो रहा है और बिल्कुल अच्छे से पक रहा है। एक चम्मच घी इसमें और डाल देते हैं। ऐसे ही तीन से चार चम्मच घी आप इसके अंदर डालेंगे तो एक चौथाई कप मतलब कि पचास ग्राम घी हो जाएगा। आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो, लेकिन घी कम होगा कि ये शाइनिंग इसके अंदर नहीं रहेगी और थोड़ा चिपचिपाहट सी रहेगी, इसीलिए इसमें घी पूरा ही डाले, पचास ग्राम, कम ना डालें। अब देखिए इसको अच्छे से पका रहे हैं हम लोग। दस मिनट हो चुका है। दस मिनट के बाद अब ये बिल्कुल रेडी लग रहा है, लेकिन जो घी है वो हम टोटल पहले डाल देते हैं अच्छे से। उसके बाद इसको हम सेट करने के लिए कोई ट्रे या फिर कोई भी थाली वगैरह हम यूज़ कर सकते हैं सेट करने के लिए। अब ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है, तो कोई आप ट्रे ऑयल से ग्रीस कर लें या फिर कोई मोल्ड यूज़ कर सकते हैं, कोई केक टिन यूज़ कर सकते हैं, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर थोड़े से ड्राई फ्रूट, काजू और थोड़े से मगज, जो भी आपको अच्छा लगे वो ड्राई फ्रूट इसके अंदर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे डाल दिया है थोड़ा सा। आप इसे थोड़ा सा काजू को और मगज को रोस्ट करके घी में डालेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
ये देखिए आप बिल्कुल ये जेली की तरह बन चुका है। अभी ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है। काजू बादाम वगैरह जो भी सब था इसके अंदर हमने डाल दिया है। तो अब हमने गैस भी बंद कर दिया है। अब इसको हम एक किसी भी केक टिन या फिर किसी भी चीज़ में, वो जो भी मोल्ड आपके पास है उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल लगा के इसके अंदर हम फटाफट से इसको डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से, और इसे रख देंगे हम चार से पाँच घंटे के लिए सेट होने के लिए। कम से कम इसे चार से पाँच घंटे रखें, क्योंकि ये दो घंटे में भी सेट हो जाएगा, लेकिन अगर चार पाँच घंटे के लिए रखते हैं तो इसको कट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बिल्कुल ईजिली ये कट होगा। उसके ऊपर से थोड़ा सा अगर आप मगज या फिर कोई ड्राई फ्रूट वगैरह डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। तो चार पाँच घंटे के लिए हम इसको रख देते हैं, उसके बाद हम कट करेंगे। देखिए पाँच से छः घंटे हो चुके हैं, अब इसको हम कट करेंगे। अब ये बिल्कुल रेडी है। साइड में ये चिपकता नहीं है, बिल्कुल आसानी से ये साइड छोड़ देता है और आसानी से ये निकल के आ जाएगा। देखिए मैंने इसको उल्टा करके हाथ के ऊपर निकाल लिया है। अब इसको हम ऐसे सीधा रखेंगे और इसके पीसेस हम कट करेंगे। तो जो भी जैसे भी अच्छा लगे आपको वैसे पीसेस आप इसके कट कर सकते हैं और बहुत आसानी से कट हो जाता है, कोई भी चिपकेगा नहीं। अगर इसमें अच्छे से आपने घी वगैरह डाला हुआ है तो चिपचिपाहट नहीं रहेगी, बिल्कुल भी चाकू में चिपकेगा नहीं, नाइफ में भी नहीं चिपक रहा, ना ही ये हाथ में चिपक रहा है। अभी ये बिल्कुल रेडी है। इसको हम किसी भी टाइप के, किसी भी साइज़ के पीस में हम इसको कट कर सकते हैं और डिस्प्ले काउंटर में हम इसको रख सकते हैं। आप थोड़ा सा कोई भी रैपर वगैरह हो, कोई पॉलीथिन वाला, तो उसके अंदर आप इसको पैक कर सकते हैं, से ये सूखेगा नहीं। एक महीने तक भी आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। वैसे आप इसे दो तीन दिन रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, दो तीन दिन तक तो बिल्कुल फ्रेश रहेगा, लेकिन एक महीने तक आप रखना चाहते हो तो किसी रैपर वगैरह में पैक करके रखें। ऐसे ही मैंने रेड वाला भी बनाया था तो रेड कलर का भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ग्रीन भी अच्छा लग रहा है। ऐसे ही हमारे पास बहुत सारे होते हैं, येलो कलर का भी होता है, बहुत सारे अलग अलग कलर के हम लोग बनाते रहते हैं हर दुकानों पर। तो जो भी आपको अच्छा लगे, जैसे भी अच्छा लगे वैसे आप कलर का बना सकते हो। और हाँ, ये देखिए कितना ज़्यादा परफेक्ट ये बना हुआ है और एकदम जेली की तरह है, और तोड़ने से आप समझ ही गए होंगे कि कितना परफेक्ट है।
लास्ट हम बनाएंगे ब्रेड की बर्फ़ी, जो कि बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था। चलिए फिर इसको भी बनाना स्टार्ट करते हैं बहुत ही ईजी तरीके से।
ये बर्फ़ी बनाने के लिए हमें ब्रेड चाहिए होगा। सबसे पहले यहाँ पे मैंने यहाँ पे छः से सात स्लाइसेस मैंने ब्रेड के लिए हैं। या कोई भी ब्रेड आप ले सकते हो, ब्राउन ब्रेड या फिर वाइट ब्रेड, जो भी आपके पास मिल जाए वो आप यूज़ कर सकते हो। इस ब्रेड को हमें क्या करना है, एक मिक्सी वाले जार में छोटे-छोटे पीसेस में ऐसे तोड़ के डालना है। ये देखिए, इसको हमें ग्राइंड ही करना है। मतलब अगर मैं बताऊँ तो इसे हमें पाउडर तो नहीं बनाना बिल्कुल, मतलब कि एक बार ग्राइंड कर लेना, जितना भी पाउडर बन गया ठीक है। मतलब इसको बहुत ज़्यादा दरदरा या बहुत ज़्यादा पाउडर ऐसा बनाने की ज़रूरत नहीं है।
बस एक बार इसको आप ग्राइंड कर लेंगे तो ये हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है ये पाउडर। अब उसके बाद हम एक पैन रखेंगे गैस पे और यहाँ पे हमें चाहिए होगा आधा कप चीनी। आधा कप चीनी मतलब कि 100 ग्राम चीनी डाला है और एक दो चम्मच हमें यहाँ पे पानी डालना है। वैसे पानी डालने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि हम यहाँ पे कैरेमल बना रहे हैं इसका थोड़ा सा, क्योंकि
टेस्ट बढ़ाने के लिए इससे अच्छा टेस्ट आएगा, क्योंकि ब्रेड का कोई ख़ास टेस्ट रहेगा नहीं, तो इसीलिए हमें थोड़ा इसको टेस्टी बनाने के लिए बर्फ़ी को इसको कैरमलाइज़ करना होगा। तो इसमें दो चम्मच पानी मैंने इसलिए डाला है ताकि बहुत सारे लोग चीनी को एक ही बार में उसको जला ना दे, तो चीनी से जलेगा नहीं, लेकिन हाँ इसको हमें ब्राउन ज़रूर करना है। आप देख सकते हो साइड में इसके ब्राउन होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे जैसे ये चीनी मेल्ट होती जाएगी बिल्कुल ये अच्छे से ब्राउन होता जाएगा। हमें इसको ब्राउन तो करना है लेकिन जलाना नहीं है। ये ब्राउन कब होता है और कब जल जाता है पता ही नहीं लगता, तो इसीलिए दो चम्मच पानी डाल के इस तरह से आपने हल्का हल्का धीरे धीरे करके मतलब मीडियम फ्लेम पे इसको ब्राउन करना है। जब ये इतना ब्राउन हो जाए तो फिर काफ़ी है, इससे ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे तो ये जल भी जाएगा, तो इसीलिए जलाना नहीं है ना तो कड़वा टेस्ट आएगा। तो बस इतना काफ़ी है। अब मैंने गैस को बिल्कुल स्लो कर दिया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। अब यहाँ पे हमें एक कप यानी कि 250 ml दूध या फिर पानी, दोनों में से कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे दूध यूज़ किया है और इसे थोड़ा थोड़ा करके डालना है। आप चाहो तो एक ही बार में भी डाल सकते हो, लेकिन फिर जो चीनी है वो जम जाएगी, उसको फिर मेल्ट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसीलिए मैं धीरे धीरे करके डाल रहा हूँ ताकि जो चीनी है वो जमे ना और ये बिल्कुल अच्छे से मेल्ट ही रहे और इसका काफ़ी अच्छा सा कलर भी आ जाएगा इस तरह से डालने से। देखिए कितना बढ़िया ब्राउन कलर आ चुका है ना, इसमें कोई कलर वगैरह ऐड हमने नहीं किया है और ये काफ़ी अच्छा ब्राउन कलर बन चुका है। अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, मतलब कि दूध डालने की वजह से ये थोड़ा टेम्परेचर कम हो गया है। तो अब हम बाकी का दूध भी इसमें डाल सकते हैं, एक ही बार में अब सारा हम दूध डाल सकते हैं। ये देखिए तो सारा एक कप दूध हमने डाल दिया है इसके अंदर। अब इसको हम लगातार पकाएंगे, मतलब एक या दो मिनट के लिए, जब तक कि ये चीनी इसके नीचे थोड़ा बहुत ऐसे चिपका रहता है ना, वो बिल्कुल अच्छे से घुल ना जाए, तब तक हमें इसको उबालना है। मतलब एक दो मिनट ही लगेगा, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देखिए इस तरह से जब बिल्कुल अच्छे से उबल जाए और जो चीनी है वो बिल्कुल अच्छी तरह से इसमें घुल जाए, तब इसका मतलब है ये बिल्कुल रेडी है। गैस को कर देंगे इस टाइम पर हम। और हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो दूध हमने डाला था ना, कभी कभी ज़्यादा चीनी होने की वजह से ऐसा होता है कि दूध फट जाता है, मतलब कि दूध दानेदार हो जाता है, हल्का सा फटा नहीं है, दानेदार हो जाता है। तो इससे और भी ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आएगा, इसीलिए मैंने दूध का यूज़ किया। पानी का भी यूज़ कर सकते हो। दूध थोड़ा सा दानेदार हो जाएगा ज़्यादा चीनी होने की वजह से, क्योंकि इसमें आधा कप चीनी और एक कप दूध है तो चीनी तो ज़्यादा ही है, तो इसलिए हमने यहाँ पे दूध को दानेदार कर लिया है, मतलब चीनी की वजह से ये हो जाता है अपने आप। उसके बाद गैस का फ्लेम लो करके और ये जो हमने पाउडर बना के रखा है ना ब्रेड का, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। अच्छा देखिए यहाँ पे मुझे ब्राउन कलर का बनाना था, तो इसलिए मैंने क्या किया, ब्रेड का जो साइड वाला पार्ट है ब्राउन वाला, वो मैंने कट नहीं किया, आप चाहो तो कट कर सकते हो। उसके बाद मावा जैसा टेक्सचर देने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें या तो मावा या तो आधा कप या फिर एक चौथाई कप जितना भी आप मिल्क पाउडर इसके अंदर डाल सकते हो। मिल्क पाउडर आप कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पे आधा कप डाला है, ग्राम में बताऊँ तो पचास ग्राम है, पचास से साठ ग्राम आप लगा सकते हो। ये देखिए अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब बिल्कुल इस तरह से अच्छे से मिक्स हो जाए और ये बिल्कुल इस तरह से डो जैसा बन जाए। ये देखिए अब इसको हम इसे इस तरह से तीन से चार मिनट तक पकाएंगे, मतलब कि जब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से पैन को छोड़ने ना लग जाए तब तक हमें इसको पकाना है, तब ये बर्फ़ी सेट होने के लिए रेडी होगी। तो अभी ये छोड़ना स्टार्ट कर चुका है। थोड़ा सा कलर जो है वो कम लग रहा था, वैसे चीनी से ही इतना कलर आया है, हमने कैरेमल बनाया था, चीनी से काफ़ी अच्छा कलर आ जाता है। लेकिन अगर आपको थोड़ा अच्छा कलर चाहिए, लुक वाइज थोड़ा सा अच्छा लगना चाहिए हमारी बर्फ़ी, तो इसमें थोड़ा सा आप रेड फूड कलर भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डाल दिया, एक दो ड्रॉप। उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे एक चम्मच लास्ट में हम डालेंगे घी, क्योंकि पैन छोड़ना तो इसने स्टार्ट कर दिया है, तो इसका मतलब ये बर्फ़ी सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे घी डाला है। वैसे देसी घी अगर आप इसमें ज़्यादा डालेंगे तो और ज़्यादा टेस्टी बनेगा और लॉन्ग टाइम तक बर्फ़ी हमारी ख़राब नहीं होगी। वैसे जो घी नहीं खाते हैं वो आप इस बर्फ़ी को बना के रेडी कर सकते हो, खा सकते हो। थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डालेंगे। आप चाहो तो ये जो हमने एक चम्मच घी डाला है ना, ये भी स्किप कर सकते हो अगर आपको घी नहीं पसंद तो। अगर आपको ज़्यादा घी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हो, दो तीन चम्मच घी डाल सकते हो। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है। तो अब क्या करना है, बस कोई भी बर्फ़ी वाली ट्रे चाहिए होगी, उसके अंदर हमें इसको सेट करना है। लेकिन अभी जो हमने कंसिस्टेंसी रखा है इसका, उस हिसाब से ये ओवरनाइट यानी कि पाँच से छः घंटे में ये बर्फ़ी बिल्कुल अच्छे से सेट होगी। लेकिन अगर आपको जल्दी सेट करना है तो आप थोड़ी देर इसको और पका सकते हो। मैं यहाँ पे नहीं पका रहा, बिल्कुल इस तरह से। अब ट्रे में हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस करके ये जो बर्फ़ी वाला मिक्स है इसको हम इसके अंदर डालेंगे। तो कोई भी ट्रे, कोई भी थाली या जो भी आपके पास है, कोई भी केक टिन वगैरह जो भी आपके पास है उसके अंदर आप इसको सेट कर सकते हो। बस ऐसे ही गरम गरम डाल देंगे, उसको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ठंडा करके भी डालेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए अब इसको हम सेट कर देंगे। गरम गरम में जब आप इसको सेट करेंगे ना तो ये बिल्कुल क्लीन और बिल्कुल परफेक्ट सेट होगा। तो अगर इसे जल्दी सेट करना है तो आप थोड़ा सा और पका सकते हो। वैसे मैंने इसको कम पकाया है, लेकिन हम इसको जल्दी ही कट करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम तक इसको हम नहीं रखेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़े से कटे हुए बादाम उसके ऊपर से डाल दिया है। आप चाहो तो कटे हुए बादाम, पिस्ता जो भी आपके पास है, काजू वगैरह, वो आप इसके ऊपर डाल सकते हो। थोड़ा सा हाथों से प्रेस करेंगे ताकि इसके ऊपर बिल्कुल अच्छे से चिपक जाए। उसके बाद इसको हम चार से पाँच घंटे के लिए रख देंगे। लेकिन अभी मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं है, मुझे इसको जल्दी कट करना है, तो मैं एक दो घंटे में ही आपको इसको कट करके दिखाऊंगा। देखिए एक दो घंटे हो चुके हैं, अभी एक से डेढ़ घंटा हुआ है, तो मैं इसको कट करके आपको दिखा देता हूँ। बर्फ़ी सॉफ्ट है, बिल्कुल परफेक्ट है, ऑलमोस्ट ये सेट हो चुकी है। लेकिन अगर थोड़े टाइम और रखेंगे तो ये और अच्छे से सेट हो जाएगी। आप इसको ओवरनाइट रखें तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छे से सेट होगी हमारी ये बर्फ़ी। बस इसके पीसेस कट कर लेने हैं और ये आप देख ही सकते और कितना परफेक्ट है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया टेक्सचर है। अगर आप इसे बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से बच्चे भी खाएंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसको ब्रेड से बनाया है। तो किसी भी तरह से आप इसको चेंजेस करके बना सकते हो। मिल्क पाउडर ज़्यादा कर सकते हो, ब्रेड कम कर सकते हो, या फिर ब्रेड ज़्यादा करके मिल्क पाउडर कम कर सकते हो। इसके अंदर आप कोकोनट डाल सकते हो। मतलब बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे भी इसके अंदर चेंजेस करना चाहें आप कर सकते हैं।
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? बाकी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके
जो बगल में घंटी वाला बटन है ना, उसको भी जरूर दबा लेना ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा video. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.